नमस्कार मैं वैशाली आज मैं आपको सौंभ बादामो और मिश्री का ऐसा चमतकारिक नुस्का बताने जारी हूँ अगर इसका मिश्ण बना कर आप खाते हो तो अगर जैसे कि आपकी आँख कमजोर हैं जैसे आप सब जानते ही हैं कि आज काल बच्चे मुबाइल देखते हैं बच्चे हो या बड़े सभी लोग मुबाइल जाता देखते हैं और किसी कारण से हमारी आँखें कमजोर हो जाती है पावर का चुश्मा लग जाता है काफी नंबर बढ़ जाता है तो अगर आप इन तीनों का मिश्री बना करके खाते हो एक पौडर के रूप में बना कर हम इसे दूद में लेते हैं तो इसका फाइदा हमें बहुत जादा मिलता है और ये सारी समस्याओं से हमें छुटकारा मिल जाता है जैसे हम लोग बढ़, सौफ, मिश्री तो अलग-अलग खाते ही है लेकिन अगर हम तीनों को मिक्स करके खाते है तो इसका फाइदा हमें आखों के लिए तो मिलता है लेकिन इसके फाइदे और भी बहुत जादा है जैसे जिन लोगों को गैस, कब्स, पेट साफ नहीं होने की परिशानी है तो हम इसका जो मिश्रन बना करके खाते हैं जैसे कि आप सब को पता है कि बढ़ा में और सौफ में काफी मातरा में फाइबर होता है और सौफ तो हम जैसे पेट खरग होता है तो अकसर लेते ही रहते हैं तो हमारा पेट भी अच्छी तरह से साफ होता है और जिन लोगों को नीन ना आने की समस्या है तो इस मिश्रन को थंडे दूद में मिक्स करके पिएंगे तो उने नीन भी बहुत अच्छे आती है और इन तीनों का मिश्रन हमारे स्कीन के लिए भी बहुत फाइब बंद है क्यूँकि इस मिश्रन को लेने से हमारे अंदर जो टॉक्सिंस होते हैं वह बाहर निकलते हैं तो हमारे स्कीन बहुत यह बड़ी आपर sensitive और जो लोग अपना weight loss करना चाहते हैं उनके लिए भी ये मिश्रन बहुत ही फायदे मन्द है क्योंकि इस मिश्रन से जो fat होता है हमारी body में वो burn होता है तो हमारे चर्बी कम होगी तो weight loss अपने आप होगा तो चली शुरू करते हैं बदाम, सौफन, मिश्री का चमतकारिक नुस्का बनाना तो यहां quantity बता देती हूं आपको तीनों मैंने बराबर मातरा में लिया हुआ है तो जैसे बदाम 100 ग्राम है, 100 ग्राम है और यहां पर मिश्री भी 100 ग्राम है क्योंकि आपको छोटा टुकरा दिख रहा होगा लेकिन वजन में काफी है और यह धागे वाली मिश्री हो यह काफी अच्छी मानी जाती है आयरवेड में भी इसका बहुत ही फादे है तो यह देखे मिश्रन बनाने के लिए यहां पर मैंने छोटा वाला मिकसर जार ले लिया है तो अब मैं इसमें सौफ दाल दूगी बदाम डाल दूगी और मिश्री को मैंने कूट लिया है तक कि असाने से मिकसर जार में पीस जाए तो यह से तीनों को डाल दिया है तो यह देखे सौफ मिश्री और बदाम का यह मिश्रन तयार हो गया है और आप कलर देख सकते हो कितना बड़ी आया है बहुत मिक्सर जायर में कोई चीज पीशते हैं तो थोड़ी सी गरम हो जाती है तो जब ये पूरी तरह से नॉर्मल टेंपरेचर में आज है पाउडर तो उसके बाद आप इसे एक आज के एड़ जायर में भरके रख दीजिए और आप आपको मैं इसको लेने का तरीका बताती हूँ तो आपको इसे ठंडे दूद में लेना है और आपके सोते वक्ते इसे लेना है तो आप इसे एक से दो चमच ले सकते हैं और बच्चों को आदा से एक चमच दे सकते हैं और जैसे जैसे आप इस मिश्रंग का सेवन करने लगेंगे तो आप देखोगे कि इसका फाइदा आपके आखों के रोशनी बढ़ने लगी है और आपकी काफी सारी समस्या है पेट से संबंदित है तो पेट साफ होने लगेगा नींद भी अच्छी आएगी आपकी स्कीन भी ग्लोव करेगी तो मैं आशा करती हूँ कि आपको ये सौंफ बादाम और मिश्री का चमतकारी नु उसका कैसा लगा